हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं आलू के पराठे। आलू के पराठे तो हर कोई बनाता है, लेकिन जो उसकी स्टफिंग होती है वो हर किसी की अलग अलग होती है। तो यहाँ पे मैंने जो आलू के पराठे के लिए स्टफिंग तैयार किया है उसमें खड़े मसाले का इस्तेमाल किया है। तो चलिए हम देखते हैं इसे हमें कैसे बनाना है। आलू के पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे उबले हुए आलू, साथ ही हम लेंगे फ्रेश धनिया, नमक, हल्दी और सरसों का तेल। इसके साथ मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हुए हैं, जिसमें मैंने लिया है धनिया, जीरा, जावित्री के फूल, दालचीनी, ब्लैक पेपर, चक्र फूल और सूखी लाल मिर्च। इन सभी मसाले को हम ड्राई रोस्ट करेंगे। तो चलिए अब हम एक पैन लेंगे, पैन को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे खड़े मसाले और लो फ्लेम पे हम खड़े मसाले को अच्छे से ड्राई रोस्ट करेंगे। जब हमारा मसाला अच्छे से ड्राई रोस्ट हो जाता है तो इसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है और इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मसाला हमारा अच्छे से ड्राई रोस्ट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसका पाउडर बना लेते हैं। ये देखिए, मैंने मसाले का पाउडर बना के तैयार कर लिया है। इसके बाद हम धनिया के पत्ते को छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से काट लेंगे। इसके बाद हम उबले हुए आलू को मैश कर लेंगे या फिर आप चाहे तो उसे ग्रेट भी कर सकते हैं। अगर आप उबले हुए आलू को ग्रेट करेंगे तो उसमें जो छोटे-छोटे आलू के टुकड़े रह जाते हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएँगे। तो यहाँ मैंने आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे ड्राई रोस्ट किए हुए मसाले, नमक और हल्दी। स्पून की सहायता से हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये जो हमारा आलू के पराठे के लिए स्टफिंग तैयार हो रहा है ये थोड़ा चिपचिपा होता है, तो इसके लिए भी मैं आप आपको आगे एक उपाय बताऊंगी। तो चलिए अब एक बर्तन लेंगे और इसमें डालेंगे आधा चम्मच सरसों का तेल। तेल को गर्म होने दें और गैस के फ्लेम को हम लो कर देंगे और धनिया पत्ता को सॉफ्ट होने देंगे। तो यहाँ पे धनिया पत्ता अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसमें आलू को ऐड करते हैं और अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे स्पून की सहायता से। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम इस गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है सूखा आटा और पराठे के लिए मैंने आटे को पहले से ही गूंद के तैयार रखा था। आटे में नमक मैंने बिल्कुल नहीं मिलाया था और स्टफिंग के लिए जो हमारा आलू है वो अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो चलिए अब आटे का हम थोड़ा सा हिस्सा लेंगे और इसकी लोई बनाएंगे। इसके बाद हम इसे इसमें सूखा आटा लगाएंगे और इसे कटोरी का शेप देंगे। अब हम इसमें आलू की स्टफिंग करेंगे। तो जितना हमें स्टफिंग के लिए आलू लगेगा उतना हम इसमें डाल लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो आलू की स्टफिंग है वो थोड़ी चिपचिपी है। तो सील करने से पहले हमें क्या करना होगा कि आलू की जो स्टफिंग है उसमें हम सूखे आटे का छिड़काव करेंगे और उंगलियों में भी सूखा आटा लगा लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सूखे आटे का छिड़काव कर लिया है और साथ में उंगली में सूखा आटा लगा लिया है। इसके बाद हम इसे अच्छी तरह से सील कर देंगे, यानी कि इसके मुंह को बंद कर देंगे इस तरह से।
अब हम इसमें लगाएँगे सूखा आटा और जितना हो सके हम हाथ की सहायता से इसे रोटी का शेप देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मैं सूखा आटा लगाने के बाद इस तरह से आलू के पराठे का शेप देती हूँ और इसे जितना हो सकता है उसे बड़ा कर लेती हूँ। इससे क्या होता है कि हमारा आलू का पराठा फटता नहीं है और हमें बेलन ज़्यादा चलाना नहीं होता है। एक से दो बार में ही हमारे रोटी का साइज़, आलू के पराठे के रोटी का साइज़ एकदम अच्छे से आ जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इसे मैंने रोटी का शेप दे दिया है। अब हम चौकी बेलन का इस्तेमाल करेंगे। तो इससे पहले हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे। अब हम इसे बेलन की सहायता से इसके साइज़ को थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने बेलन का बहुत ही कम इस्तेमाल किया है। पराठा बनाने के लिए हम जितना कम बेलन का इस्तेमाल करेंगे, हमारा पराठा उतना ही कम फटता है। तो यहाँ देखिए, ये पराठा अब सेकने के लिए तैयार हो चुका है। इसी तरह से मैं दूसरे पराठा भी बना के तैयार कर लेती हूँ। इसके बाद हम गैस पे रखेंगे तवा। तो यहाँ पे मैंने नॉन स्टिक तवा यूज़ किया है। तवा को अच्छे से गर्म होने दें। गैस के फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे हम पराठे को अच्छे से दोनों साइड सेक लेंगे। दोनों साइड पराठे को अच्छे से हम सेक लेंगे। उसके बाद हम पराठे में लगाएँगे घी। घी लगाने के बाद हम गैस के फ्लेम को लो से मीडियम के बीच में रखेंगे और अच्छे से हम पराठे को दोनों साइड पलटते हुए पकाएँगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारा आलू का पराठा अच्छे से फूलना शुरू हो चुका है, लेकिन हमें इसे थोड़ा और पकाना है क्योंकि इसके जो किनारे होते हैं वो अभी कच्चे हैं। तो इधर हम स्पून की सहायता से इसे इस तरह से दबाते हुए किनारे को पकाएँगे और पराठे को अच्छे से फूलने देंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से हमारा पराठा फूल चुका है। तो चलिए अब हम इसके किनारे को हल्के से स्पून से दबाते हुए सेक लेते हैं। इसके बाद हमारा ये आलू का पराठा बनके तैयार है। तो चलिए अब हम इस पराठे को निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम दूसरे पराठे को भी सेक लेते हैं। उसे भी मैं आपको दिखा लेती हूँ कि किस तरह से हमें पराठे को अच्छे से फुलाना है। तो हमें दोनों साइड अच्छे से पराठे को पहले सेकना है। उसके बाद जब हम घी लगाएँगे तो घी लगाने के बाद गैस के फ्लेम को हम लो से मीडियम के बीच में रखेंगे और पराठे को अच्छे से पकाएँगे। आलू के पराठे में घी लगाने से पहले हमें पराठे को अच्छे से सेक लेना होता है, क्योंकि घी लगाने के बाद हमारा पराठा अच्छे से फूला फूला बन के तैयार हो जाता है। सो अब हमारा आलू का पराठा बन के तैयार है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं दही और अचार के साथ। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये आलू पराठे की रेसिपी? अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी।